चलिए आज करते हैं पार्लर लाइक hair spa घर पर बहुत ही आसान तरीके से। गर्मियाँ शुरू होते ही गर्म हवाएं, धूल, पसीना और चिपचिप से बाल बहुत ही ज़्यादा रूखे हो जाते हैं। बट इस हेयर मास्क को लगाने से रूखे सूखे बेजान बालों में नई जान आ जाएगी। आपके बाल लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग, थिक और शाइनी भी होंगे, क्योंकि इसे हमने बनाया है नेचुरल इंग्रेडिएंट के साथ जो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हैं। इससे आपके बालों का झड़ना रुकेगा, डैमेज बाल रिपेयर होंगे, फ्रीजी हेयर सिल्की और स्मूथ होंगे। इसे यूज करने के बाद आप पार्लर जाना छोड़ दोगे। तो चलिए फटाफट बनाना स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लेना।
Hello friends, welcome back to my channel MK Kajol's Kitchen.
तो फ्रेंड्स, इस hair spa cream या हेयर मास्क को बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पर कोकोनट क्रीम। गर्मियों में सबके यहाँ नारियल अधिकतर आता ही है, बट बहुत लोगों को क्रीम पसंद नहीं होती और पसंद भी है तो एक दिन मत खाना, इसे बालों के लिए यूज़ कर लेना, आपके बालों में नई जान आ जाएगी। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले लिया है कोकोनट वाटर, बहुत ही कम लेना है, ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है। और फिर इसके बाद यहाँ पर आपको लेनी है कोकोनट क्रीम। अच्छे से स्पून की हेल्प से आप इसे निकाल सकते हैं। अगर आपके पास कोकोनट नहीं है, कोकोनट क्रीम नहीं है, तो आप यहाँ पर एक बनाने का यूज कर सकते हैं। केला भी वैसा ही काम करेगा, बट कोकोनट हमारे बालों के लिए ज़्यादा फायदेमंद होगा, इससे बालों की ग्रोथ भी अच्छी होगी। बट बनाना या केला यूज करने से सिर्फ बाल सिल्की और स्मूथ होंगे, उससे बालों की ग्रोथ नहीं होती है। तो सबसे बेस्ट है कि आप कोकोनट क्रीम लें। नहीं है, अगर आपको अपने बालों को सिल्की स्मूथ करना है, फ्रिज फ्री करना है, तो आप बनाना भी यूज कर सकते हैं, सेम तरीके से जैसे मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाली हूँ। जैसा कि आपको पता है कि नारियल का तेल हमारे बालों के लिए बेस्ट होता है, उसी तरीके से ये जो क्रीम है ना, ये भी हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छी है। अगर आपके बाल दो मुँहे हो गए हैं, बहुत ही रूखे हो गए हैं, बालों में बिल्कुल भी वॉल्यूम नहीं है, तो आप इसे अपने बालों पर लगाएंगे ना तो बाल आपके बहुत ही अच्छे हो जाएंगे। इतना ही नहीं, ये जो क्रीम हम बना रहे हैं ना, इसे आप बॉडी पर, फेस पर सब कहीं लगा सकते हो। ये skin whitening के लिए भी बहुत ही अच्छा है। इससे आपकी स्किन शाइन करेगी, ग्लो आएगा फेस पर और वाइट भी होगी, फेयर होगी। अब दूसरी चीज़ यहाँ पर हमें लेना है एलोवेरा। एलोवेरा और कोकोनट क्रीम ये दोनों ही फेस और बालों के लिए बहुत ही अच्छी है। एलोवेरा एंटीऑक्सीडेंट होता है, ये स्कैल्प और स्किन को मॉइस्चराइज करता है। इसमें बहुत ही अच्छे न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। इसी के साथ इसमें vitamin A, B, C, E भी बहुत ही अच्छी मात्रा में पाई जाती है। तो यहाँ पर मैंने एलोवेरा लीव्स को अच्छे से धोकर इसका येलो वाला जेल काट कर निकाल दिया है और फिर इसका छिलका आपको निकाल देना है, यानी इसका पल्प ही यूज करना है।
इसका जो ग्रीन वाला पार्ट होता है उसे यूज़ नहीं करना है। मेरे में थोड़ा बहुत आ गया है तो इसे मैं अभी ग्राइंड करते टाइम निकाल दूँगी। अब इसमें हम ऐड करेंगे one tablespoon coconut oil. Coconut oil नहीं है तो आप आलमंड ऑयल यूज़ कर सकते हैं, ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और बस अब इन सभी चीज़ों को आपको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने मिक्सी के जार में डालकर इसे अच्छे से पीस लिया है और ये बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है। इसे लगाने का सही तरीका जिससे आपको बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे, बाल बहुत ही सिल्की और स्ट्रेट भी हो जाएँगे। तो अगर आपके बालों पर ऑयल लगा हुआ है तो सबसे पहले आपको अपने बालों को शैम्पू से वॉश कर लेना है। अगर बालों में ऑयल नहीं लगा हुआ है, बाल क्लीन है, साफ है, तो आप इसे अपने बालों पर अप्लाई कर लेना। इसको अपने बालों की जड़ों में भी लगाना, इससे बालों को बहुत ही अच्छे न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे, पोषण मिलेंगे। बालों में, पूरे बालों में अच्छे से लगा लेने के बाद आपको बन बना लेना है और इसे शावर कैप से कवर कर लेना है ताकि ये सूखे नहीं। अगर शावर कैप नहीं है तो आप पॉली बैग जो जिसमें सब्जियां आती हैं ना, उसे भी अपने बालों पर लगा सकते हो, इससे ये सूखेगा नहीं। फिर आपको इसे आधे से एक घंटे अपने बालों में लगा कर रखना है और एक घंटे बाद बालों को धो लेना है। पहले सादे पानी से धोना है और फिर शैम्पू लगाकर, क्योंकि इसमें हमने ऑयल भी यूज किया है ताकि जो डैमेज बाल है ना, ड्राई बाल है, वो रिपेयर हो जाएं। तो इसे मैंने अपने बालों पर एक घंटे लगाकर रखा था। एक घंटे बाद मैंने बालों को शैम्पू से धो लिया था और जब बाल हल्के गीले रहे ना, तभी आपको कोम कर लेना है। ऐसा करने से आपके बाल सिल्की होने के साथ स्ट्रेट भी हो जाएंगे। जब मैं इसे बालों में लगा रही थी तो कैमरा शायद ऑफ था और मुझे पता नहीं चला, इसलिए थोड़ी सी वीडियो मिस हो गई है, उसके लिए सॉरी। और ये देखिए, बालों में लगाने के बाद आप चाहो तो इसे बॉडी पर, फेस पर भी लगा सकते हो। बॉडी पॉलिशिंग का काम करेगा ये मास्क। और जब एक घंटे बाद आप बालों को धो लोगे तो आपके बाल कुछ इस तरीके से सिल्की, शाइनी और स्ट्रेट हो जाएंगे। सो I hope friends आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना। ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में पूछ सकते हो। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स बहुत ही जल्द एक नई वीडियो के साथ। Thank you for watching, bye bye.